एक साथी ने सवाल पूछा कि सर क्या नौकरी करके अमीर बना जा सकता है? क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे नौकरी में अमीरी मिल सके? बिल्कुल मिल सकती है और यकीन मानिए दुनिया के ज्यादातर अमीर लोगों को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उनमें से 90 परसेंट पिचानवे परसेंट पहले कहीं जॉब करते थे। पाँच सात परसेंट दस परसेंट ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने डायरेक्ट बिजनेस शुरू किया। ज्यादातर जो लोग अमीर हैं उन्होंने नौकरी से ही अमीरी के बीज बोने शुरू कर दिए थे और जब उन्होंने बिजनेस भी शुरू किया तब उन्होंने देख लिया था कि वो कैसे आगे बढ़ रहे हैं और कैसे तरक्की कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो नौकरी में कुछ तो संभावनाएं हैं, जैसे आजकल तो अच्छी सैलरियां मिल रही हैं, अगर आप अच्छी जगह से पढ़े हुए हैं या आपके पास अच्छे स्किल्स हैं, आपकी नॉलेज अच्छी है, आपको उस इंडस्ट्री के बारे में जितना ज्यादा कोर नॉलेज होगा, जितना ज्यादा एक्सपर्टाइज होगा, जितना इररिप्लेसेबल होंगे आपके, आपको हटा पाना मुश्किल होगा, उतनी आपकी वैल्यू ज्यादा होगी। और जब आप अपने आप को अपडेट करते रहेंगे, अपग्रेड करते रहेंगे, अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहेंगे, उस सेक्टर में और नई नई चीजें खोज करते रहेंगे, उन चीजों के हिसाब से अपने आप को ढालते रहेंगे, उतना आपकी वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। लेकिन जो पैसा सैलरी के रूप में आ रहा है उस पैसे का यूज क्या कर रहे हैं, तब उससे पता चलेगा कि आप अमीर बन रहे कि नहीं बन रहे। पहली बात तो लगातार ये सैलरी में ग्रोथ होती रहनी चाहिए, पैसा बढ़ता रहना चाहिए। और जब वो जो पैसा बढ़ करके आ रहा है वो 10% सालाना बढ़े, 15% बढ़े, 20% बढ़े, उस एक्स्ट्रा पैसे को आप कहीं यूटिलाइज करना शुरू करें और कोशिश करें अपनी सैलरी के 80% पैसे से, 70% पैसे से अपना खर्चा चलाएं और बाकी 20-30% को अपने भविष्य की योजनाओं के लिए लगाएं। वो भविष्य की योजना आपका व्यापार भी हो सकता है, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज भी हो सकती हैं, कुछ ऐसा हो सकता है जहां पर आप पैसा लगा करके छोड़ दें और फिर वहां से वो पैसा ग्रो करना शुरू कर दें। और आहिस्ता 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 जब आपको लगने लगे कि पैरेलली मेरे पास इतना पैसा है जहां से या तो इतना रिटर्न आता है जितना मैं सैलरी से कमा रहा हूं, या मैं उसको कहीं इन्वेस्ट करके बिजनेस करके जो मेरे आइडियाज हैं, जो मैं मेरे प्लान है उसको एग्जीक्यूट कर सकता हूं, तब आप स्विच ओवर कर सकते हैं, जॉब से बाहर निकल करके बिजनेस में जा सकते हैं। और उसमें भी डायरेक्ट जाने की जरूरत नहीं है। ये लोग क्या रास्ता अपना दे, देखो जो लोग अमीर बने, नौकरी करते करते अमीरी के रास्ते पर आए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने नौकरी छोड़ने का निर्णय तो ले लिया लेकिन फ्रीलांसिंग जारी रखा। मतलब जो काम कर रहे थे, क्योंकि उसकी एक्सपर्टाइज थी, नॉलेज थी, इतने साल काम किया था, वो सारी नॉलेज का उपयोग करते रहे, उस एक्सपर्टाइज का इस्तेमाल करते रहे, पैरेलली बिजनेस भी कर लिया, सेम इंडस्ट्री में कर लिया या कहीं और जहां भी उनको ठीक लगा, अपना पैरेलली फ्रीलांसिंग करते रहे। फ्रीलांसिंग में क्या फायदा हुआ, कम से कम सैलरी से थोड़ा कम, 20 30 40% कम पैसा मिला, लेकिन कम से कम पैसा आता रहा। और व्यापार में जो मैं अक्सर बोलता हूं कि नौकरी छोड़कर जो लोग बिजनेस करते हैं उनके साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है कि एक पौधा लगाया और पौधे पर पैर रख दिया तो पौधा, पौधा तो मर जाएगा। मतलब वो व्यापार जिसमें शुरुआत में पैसा लगाने की जरूरत थी, उससे आपने अपनी सैलरी निकालनी शुरू कर दी, अपने खर्चे निकालने शुरू कर दिए, और शुरुआत में तो बिजनेस कमा कर नहीं देता है।
जो आइडियल प्रिंसिपल है, पहले साल बिज़नेस जनरली लॉस में चलता है, second year no profit no loss आता है, थर्ड ईयर ऑनवर्ड प्रॉफिट होता है, तो तब तक तक आपने वेट ही नहीं किया, क्योंकि आपको लगा कि अपने खर्चे कहाँ से चलाऊँगा, जॉब तो छूट गई है। वो लोग क्या करते हैं, वो फ्रीलांसिंग करते रहते हैं, वहाँ से अपना खर्चा चला लिया, पर्सनल खर्चा चला लिया, क्योंकि ऑलरेडी वो सत्तर प्रतिशत पे ही खर्चा चला रहे थे, चालीस साठ प्रतिशत आ रहा है, दस प्रतिशत में कम थोड़ा टाइट करके खर्चा चलाया, पैरेलली अपना बिजनेस करते रहे। और जब आहिस्ता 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 इतना ग्रोथ हो गया कि बिजनेस से सैलरी के बराबर इनकम आने लग गई, प्रॉफिट आने लग गया, वहाँ से अपनी सैलरी विड्रॉ करनी शुरू कर ली, फुल टाइम बिजनेस पे एंटर कर गए। और जो सफल लोग हैं, जो सफल होने वाले लोग हैं, वो क्या करते हैं, और दुनिया में देखो, भारत की बात नहीं कर रहा, दुनिया में वो बिजनेस में जैसे हम लोग करते हैं ना, हमारे इंडिया में एक मेंटेलिटी है, क्या नौकरी छोड़ के बिजनेस किया या नया शुरू किया, पहले दिन ही पूरा शोरूम सजा लेंगे। क्यों? क्योंकि जो जॉब छोड़ के आया ना, उसके साथ एक माइंडसेट, एक प्रॉब्लम है। वो कहीं का, काम करता था तो उसने देखा पहले दिन सेक्रेटरी भी होना चाहिए, टेलीफोन ऑपरेटर भी होना चाहिए, सफाई वाला भी होना चाहिए, डिलीवरी के लिए भी होना चाहिए, एडवर्टीजमेंट के लिए, ब्रांडिंग के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट्स होने चाहिए, फाइनेंस वाला, एचआर वाला। वो जिस कंपनी में काम करता है वो उस माइंडसेट से सोचता है कि मेरा भी ऑफिस ऐसा हो, बढ़िया ऑफिस बना लिया, बढ़िया स्टाफ रख लिया, सब कुछ रख लिया, अभी कमाई एक धेले की भी शुरू नहीं हुई है। वो ये नहीं समझ पाया कि जिस कंपनी में नौकरी करता था वो जब छोड़ करके आया वहां पर उस लेवल पर आकर के कंपनी की वो स्थिति थी, ना कि पहले दिन जिस दिन उसने कंपनी शुरू की थी। पहले दिन की अगर स्थिति देखता तो ज्यादातर मल्टीनेशनल कंपनियां गैरेज में शुरू हुई हैं साहब, उनके पास स्टाफ के नाम पर कोई नहीं था, वो खुद ही थे, लेकिन आहिस्ता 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 वो ग्रो कर गए। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो पैसा था सारा वो इन्वेस्ट करके अपना बढ़िया बढ़िया बिजनेस शोरूम दिखाने में, स्टाफ करने में, ये करने में, ओपनिंग करने में, ग्रैंड ओपनिंग कर दी, सबको बुला लिया, दिखा दिया। अब व्यापार तो चल नहीं रहा है। जबकि बाहर क्या होता है विदेशों में, वो ऐसे काम नहीं करते, वो तो एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं कि कम से कम एक साल चल जाए। कई समझदार लोग तीन साल बाद ही सेलिब्रेशन करते हैं, तीन साल बाद ही लोगों को बुलाते हैं, क्योंकि अब तीन साल से ऑलरेडी सिस्टम बन गया। जब आहिस्ता आहिस्ता नीचे से ग्रो कर गए, गैरेज में काम किया, छोटी जगह काम किया, जगह थोड़ी और बड़ी हुई, काम बढ़ गया, फिर स्टाफ रख लिया, फिर और काम बढ़ गया, फिर स्टाफ बढ़ गया। जब बड़ा लग गया कि हाँ हो रहा है, उसके लिए फिर बुला लेते हैं कि भाई अब हमने बड़ा शोरूम ले लिया है, अब हमने बड़ा बिजनेस बड़े स्केल पे शुरू कर दिया है, अब हमारा फैक्ट्री हो गई, हमारी इंडस्ट्री हो गई है, अब हम बड़ी जगह काम कर रहे हैं, ताकि रिश्तेदारों को भी लगता है, सबको लगता है कि हाँ वाकई काम कर दिया। वरना शुरुआत में क्यों? तो ये नौकरी के समय नौकरी से स्विच ओवर करने का एक पैटर्न होता है, फिक्स पैटर्न। सेवेंटी परसेंट लोग गलती क्या करते हैं, वो फिक्स पैटर्न पे फॉलो ना करके वो दिखावे वाले पैटर्न पर चले जाते हैं और वो फेल हो जाते हैं। सत्तर प्रतिशत नौकरी छोड़कर बिजनेस करने वाले सत्तर प्रतिशत लोग फेल हो रहे हैं, वो अमीर नहीं बन पा रहे हैं। और कई लोग जिनका मैंने बताया माइंडसेट ऐसा होता है, वो नौकरी करते करते भी वो बीज डालते रहते हैं, बीज डालते रहते हैं, बीज डालते रहते हैं, क्योंकि उनको पता है एक ना एक दिन अमीरी का पौधा निकलेगा और निकलता भी है। वो उसको नर्चर करते हैं, वो ऐसा नहीं बीज डाल के छोड़ देते हैं, बीज डाला उसको खाद पानी देते हैं, थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसकी केयर करते हैं, फिर एक दिन वो वट वृक्ष बन जाता है, एक दिन उनको फल मिलने शुरू हो जाते हैं। वो बीज डालते हैं, अपने दिमाग में वो बीज डालते हैं। एक्चुअल में अमीरी, गरीबी, नेगेटिविटी, पॉजिटिविटी, सब चीज की शुरुआत यहाँ से, विचार से।
और जो मैं बार बार बोलता हूँ और आपको भी पता है, विचार वस्तु बन जाते हैं। जैसा हम सोचते हैं वैसी घटनाएँ हमारे साथ घटने लगती हैं, हमारे साथ वैसा ही होने लगता है, हम वैसे ही व्यक्तित्व के व्यक्ति बन जाते हैं और फिर हमें आसपास की चीजें वैसी दिखनी शुरू हो जाती हैं। जॉब करने वाले लोगों में ये माइंडसेट बना दिया गया है कि नौकरी करके कोई अमीर नहीं बन सकता, नौकरी में तरक्की नहीं हो सकती, नौकरी में लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। बहुत सारे, और आज के जमाने में तो आप देखिए आई I T, I M से या अच्छे इंस्टीट्यूशन से पढ़े हुए लोग मतलब पांच पांच दस दस करोड़ रुपए महीने का सैलरी उठा रहे हैं, मतलब पचास करोड़ सौ करोड़ का पैकेज ले रहे हैं, तो भी तो जॉब कर रहे हैं ना। जॉब में तरक्की नहीं, ऐसा नहीं है। प्रॉब्लम क्या है? स्किल की कमी है। आप बिना स्किल के जॉब लेना चाहते हैं, बिना नॉलेज के जॉब लेना चाहते हैं, आपकी नॉलेज से कंपनी अगर सौ करोड़ रुपए कमाएगी तो आपको दस करोड़ रुपए देगी देगी भाई, लेकिन आपके पास ऐसी कोई नॉलेज, ऐसी कोई आइडिया, ऐसी कोई टेक्नोलॉजी, ऐसी कोई भी चीज नहीं है, आप उनके लिए बिल्कुल भी यूजफुल या उतने यूजफुल नहीं है, तो उतनी सैलरी नहीं मिलेगी। और जितनी भी सैलरी, जो भी लोग जॉब वाले मुझे सुन रहे हैं, जितनी सैलरी आपको मिल रही है, ये समझ लीजिए आप उनके लिए इतने ही यूजफुल हैं, इससे कम यूजफुल हैं। जैसे ही आप उनके लिए ज्यादा यूजफुल हो जाएंगे, आपको बोलना नहीं पड़ेगा कि मेरी सैलरी बढ़ा दो, सैलरी बढ़ जाएगी। लेकिन बढ़ी हुई सैलरी से भी आप अगर खर्चे ही बढ़ाते रहेंगे तो आप कभी अमीर नहीं बन पाएंगे। वो बढ़े हुए पैसे का क्या करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है, कैसे काम करना है, किस तरह से 10 साल 15 साल का एक प्लान बनाना है जिससे कि मैं अपने बिजनेस जॉब से पैरेलली बिजनेस में, फ्रीलांसिंग में और फिर बिजनेस में एंटर कर जाऊं, उस पर काम करना पड़ेगा। तब आप नौकरी में भी तरक्की कर सकते हैं, नौकरी करते करते भी आप अमीरी के बीज बो सकते हैं और वो वो आने वाले समय में आपको अमीर बनाने में काफी मदद कर सकते हैं।